Hello and welcome back dear Falconers into the learning platform of FALCON NURSING CLASSES। जैसा आपको टाइटल से ही पता चला होगा कि आज के इस सेशन में हम बात करेंगे रिगार्डिंग सम टिप्स जो कल को जाके आपको 15 सितंबर को NORCET के एग्जाम में काम आ सकती है। सो, ये जो वीडियो है ये एक्सक्लूसिवली उनके लिए बना है that are going to appear in the Norcet 7। देखिए, अगर पहला क्वेश्चन जो हर एक स्टूडेंट का होता है दैट इज कि बुक कौन सी पढ़ेंगे। देखिए, बुक क्या होनी चाहिए और एक इंडिविजुअल की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, ये दो मोस्ट कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन है। पहले बात करेंगे स्ट्रेटजी की। अगर स्ट्रेटजी का हम देखेंगे तो हर एक इंडिविजुअल जो है डिफरेंट है, हर एक इंडिविजुअल की जो मेंटल कैपेबिलिटी है दैट इज डिफरेंट। सो अपने हिसाब से जो भी एक स्टूडेंट को अच्छी स्ट्रेटजी लगती है, जहाँ पे उसको लगता है कि जो भी चीज़ें हैं, जो भी पॉइंट्स है, वो मुझे डेली बेसिस पे नई नई चीज़ें एडअप होती है, ऐसी स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करने से वो वैसी स्ट्रेटजी के थ्रू जाएगा। अब चीज़ों को समराइज कैसे करना है वो हम यहाँ पे थोड़ा आगे जाके देख लेंगे। नाउ सेकंड थिंग क्या आता है कि जो मटेरियल है और जो बुक है, बुक कौन सी पढ़ेंगे। देखिए, अगर बुक की बात करेंगे तो एक पर्टिकुलर बुक जो है, एक पर्टिकुलर बुक नहीं बनी है for any kind of exam. अब ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर आप कोई भी अच्छी से अच्छी बुक भी ले लेंगे, पहला तो 100% सिलेबस जो है उससे नहीं निकलेगा। अब अगर कोई अच्छी बुक है, उसका स्टैंडर्ड अच्छा है, तो ऑलमोस्ट जो है 80% आपका सिलेबस वहाँ से निकल के आएगा। ठीक, नाउ अब बचा 20%, तो वो जो 20% है वो कहाँ से हमें मिल सकता है? अगर हम कॉम्बिनेशन में लेंगे टू बुक्स। सो कॉम्बिनेशन में हमें दो बुक्स लेनी है। जैसे मोस्ट कॉमनली कौन-कौन सी बुक हम जो है फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम पर्पस लेते हैं, टारगेट हाई लेते हैं मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स। ठीक, तो टारगेट हाई हो गई एक, दूसरा हो गया पी आर यादव का यूज करते हैं, देन एनक्लेक्स सॉन्डर्स का यूज करते हैं, मोस्बीज, लिपिनकॉट, मिशन हाई, देन पाथफाइंडर। ठीक, देखिए ये तो ऐसी बुक्स है जो हम यूजुअली अंडर कंसिडरेशन लेते हैं जब भी हमें कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना हो। बट एज आई सेड कि कोई भी ऐसी बुक नहीं है कि जहां पे क्या निकल सकता है, 100% सिलेबस निकल सकता है। तो वहां पे हमें क्या करना है कि एटलीस्ट हमें कॉम्बो लेना है दो बुक्स का।
कोई भी दो बुक्स ले लो, इट इज़ नॉट नेसेसरी कि आप इंटरनेशनल एडिशन की लोगे या इट इज़ नॉट नेसेसरी कि एक इंटरनेशनल एडिशन लेना है दूसरा नेशनल एडिशन लेना है, तो वो वहाँ पे कंपलसरी नहीं है। हाँ, जब हम दो बुक्स अंडर कंसिडरेशन लेते हैं तो ऑलमोस्ट 90 प्लस परसेंटेज से जो हमारा सिलेबस है, जो एग्जाम रिलेटेड चीज़ें हैं, वो वहाँ से हमें निकल के आती है। नाउ सेकंड थिंग कि अगर कोई है ऐसा स्टूडेंट जो ये चाहता है कि मैं बुक्स पढ़ूँ ही ना या बुक्स नहीं देखूँ, तो इन दैट प्लेस वो क्या करता है कि वो सब्सक्रिप्शन लेता है, कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन ले रहा है। नाउ अब यहाँ पे ऐसे बंदे को क्या करना है, सब्सक्रिप्शन ली, ठीक है, वहाँ से जो भी मटेरियल वगैरह उन्होंने दिया उस मटेरियल को आपने क्या किया, नोट्स बना लिए। तो ये जो नोट्स है आपके, जो आपने किसी प्लेटफॉर्म से पढ़ा है, खाली यही नोट्स आपको पढ़ने हैं, बुक जो है बुक नहीं पढ़नी है आपको। Now it will look a bit silly to you but I will explain. देखो, चाहे टारगेट हाई हो, पी आर यादव हो या एनक्लेक्स मोजबीज वगैरह जो भी बुक हो, कंटेंट जो है वो तो एक सेम है, 80% जो है सिमिलरिटी एग्जिस्ट होती है। जैसे कोई डिजीज लेकर चलेंगे, कोई डिजीज एक्स है, ठीक, तो टारगेट हाई पे भी ये डिजीज एक्स है, पी आर यादव पे भी ये डिजीज एक्स है, यहाँ पे भी इसका ट्रीटमेंट सेम है, यहाँ पे भी इसका ट्रीटमेंट सेम है। अब जो भी सब्सक्रिप्शन आपने ली है वहां पे कोई बंदा पढ़ा रहा है आपको, तो जाहिर सी बात है अब वो पढ़ा रहा है तो उन्हों-, उसने भी इन्हीं बुक से लिया होगा। सो वी कैन से कि जो चाय है वो सेम सर्व की जा रही है, बट जो कप्स वगैरह है वो डिफरेंट है, अदरवाइज यहाँ पे कोई डिफरेंस एग्जिस्ट नहीं होती है। नाउ अब यहाँ पे क्वेरी एग्जिस्ट होती है रिगार्डिंग के जो आपके कोर्स बुक्स है, क्या आपको वो पढ़ने चाहिए ड्यूरिंग योर एग्जाम प्रिपरेशन और नॉट। देखिए, पहली बात, आपको यूजुअली प्रिपरेशन के लिए मतलब ऑलमोस्ट आपको 6 मंथ्स मिलते हैं मैक्सिमम। तो उन 6 मंथ में अगर आप मतलब डिस्क्रिप्शन पढ़ने बैठ जाए जो आपकी एकेडमिक बुक्स है, तो जाहिर सी बात है आपका जो टाइम है वो पूरा वेस्ट हो जाएगा। वेस्ट कैसे होगा? क्योंकि जब आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जाओगे तो वहां पे आपको थ्योरी नहीं पूछी जाएगी और वी कैन से कि लॉन्ग आंसर नहीं पूछे जाएंगे, वहां पे होंगे एमसीक्यूज, ठीक है। तो इन 6 मंथ्स में अगर आपने, अ, 3 मंथ्स थ्योरी को दिए, 3 मंथ्स आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस में देने हैं। हाँ, अब यहाँ पे एक चीज एग्जिस्ट हो सकती है, एज ऑफ इंस्टेंस कोई टॉपिक है, जैसे पेट टॉपिक है कोई, लेट अस अज्यूम सीपीआर है, सीपीआर इज पेट टॉपिक, आपने एक बुक से पढ़ा तो वहां पे आपका 70% क्लियर हो गया, दूसरी बुक कंसल्ट की तो वहां पे आपका 20% क्लियर हो गया, अब रहा कितना 10%, ठीक है। या आपको ऐसे लगा कि मेरा एक बुक से 70% क्लियर हो गया, दूसरी बुक से 30% मेरा क्लियर हो गया, बट जब आपने एमसीक्यूज किए स्टिल सीपीआर से एमसीक्यूज गलत हो रहे हैं, तो at that point of time हमें क्या करना है, we have to move towards.
थ्योरी बुक्स। तो थ्योरी बुक से ये चीज़ें हमें क्लियर करनी है, या कोई ऐसा क्वेश्चन है, कोई ऐसा वैल्यू है जो कंट्रोवर्शियल है, तो फॉर that purpose हमें थ्योरी बुक जो है वो कंसल्ट करनी है। It is not necessary कि आप थ्योरी बुक देखो, अगर कोई बंदा आपकी नज़र में ऐसा है जहाँ से आपको ये लगेगा कि ये जो डाउट है मेरे ये यहाँ से क्लियर हो सकता है, you can consult that person, ठीक है। तो ये तो हुआ यहाँ पे कि बुक कॉम्बिनेशन कैसी होनी चाहिए और आपको कैसे चलना चाहिए, कौन कौन सी बुक जो है आपको पढ़नी चाहिए, ठीक है। But it is not compulsory कि देखिए काफ़ी बंदे हैं जो किसी भी नेशनल या स्टेट लेवल एग्जाम में जो है उनको सिलेक्शन हुई है, उनको जॉब मिला है, तो वहाँ पे कोई ऐसा भी है जिसने एक ही बुक पढ़ी है, कोई ऐसा भी है जिसने आधी ही बुक पढ़ी है, बट पढ़ी कैसी है वो मैटर करता है। तो it is not necessary कि आप जो है बुक्स का एक ढेर पढ़ के जाओ तो there are hundred percent chances that you will get selected, वैसा नहीं होता है, ठीक। Now second thing, second thing is कि अब अगर आप कोई बुक पढ़ रहे हो, ठीक है, तो बुक में यूजुअल सी बात है कि अब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बुक पढ़ रहे हो तो देयर is obvious thing कि आपने ड्यूरिंग the course ये बुक जो है, ये सब्जेक्ट जो है वो पढ़ा है। अब आप गलती क्या करते हो, आप फर्स्ट ईयर में होते हो, सेकंड ईयर में होते हो या थर्ड ईयर में होते हो, ठीक है, तो आप वही से स्टार्ट कर देते हो target high, P R Yadav, whatsoever, जो टोटली क्या है, एक नॉनसेंस डिसीजन है। नॉनसेंस डिसीजन कैसे है, क्योंकि जब आप कल को टारगेट हाई उठाओगे या फिर कोई और बुक उठा लोगे तो वहां पे वो जो टॉपिक होगा that will be precise, वो इन डिटेल नहीं होगा। लेकिन जब आप फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या थर्ड ईयर में ऐसे टॉपिक को पढ़ रहे होंगे तो वहां पे क्या होगा, वहां पे इन डिटेल होता है, तो आपको अंडरस्टैंड करने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं वहां पे। अब बचता है हमारा कौन सा, फोर्थ ईयर, ठीक है। अगर फोर्थ ईयर की बात करेंगे तो फोर्थ ईयर के मिड ईयर से, ठीक है, from the mid session of the fourth year आप जो है आप कोई भी ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम के रिलेटेड कोई भी बुक ला सकते हो, वो पढ़ सकते हो। बट वहां तक आपको क्या करना है, क्योंकि एक्सक्लूसिवली आपको वहां तक अपने सब्जेक्ट जो है वो पढ़ने हैं। देखिए अब हम ये अंडरस्टैंड करेंगे कि वहां पे इंपॉर्टेंट क्यों है, ये सब्जेक्ट्स वहां पे क्यों हमें पढ़ने चाहिए। अगर फर्स्ट ईयर का देखेंगे तो फर्स्ट ईयर में आपको एनाटॉमी फिजियोलॉजी होती है। कोई भी एग्जाम हो 10 से 20 परसेंट आपको किसके बनते हैं, एनाटॉमी फिजियोलॉजी के। Then second year हो आपका और थर्ड ईयर वहाँ पे मेडिकल सर्जिकल है, ठीक है, 50 से 60 परसेंट आपके किसके बनते हैं, एमएसएन के, ठीक। Then final year में आपकी गायनी है तो वहाँ से भी 20 से 30 परसेंट बनते हैं। थर्ड ईयर में आपको मेंटल हेल्थ नर्सिंग है प्लस आपकी पीडिया है तो वहाँ से भी आपको 10-20 परसेंट बनते हैं। जब आपने इन ईयर्स में ये सब्जेक्ट सही से पढ़े होंगे तो कौन रोक सकता है आपकी सिलेक्शन को, ठीक है। तो ये मत करिए कि आपका फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, आप टारगेट हिला रहे हो तो पढ़ रहे हो, ठीक है, वो नहीं करना है। Now.
अब जब आपका प्रिपरेटरी फ़ेज़ होगा फॉर द एग्जामिनेशन, तो वहाँ पे क्या करना है कि जो भी आप बुक पढ़ रहे हो, बुक में नोट्स वगैरह जो है, नोट मेकिंग आपको करनी है। नोट मेकिंग कैसे करनी है? जब भी आप नोट बनाओ तो नोट जो है आपका वो शॉर्ट होना चाहिए और we can say कि वो प्रिसाइज होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आप यहाँ से बुक पढ़ रहे हो तो वहाँ से जो है पूरी पूरी की पूरी जो बुक है वो अपनी नोटबुक पे चिपका देते हो, वैसा नहीं करना है, ठीक है। तो नोट मेकिंग आपकी शॉर्ट होनी चाहिए, प्रिसाइज होनी चाहिए और जो भी इंफॉर्मेटिव थिंग है वो उस पर मेंशन होनी चाहिए। देखिए अब ये जो नोट मेकिंग है आपकी शॉर्ट कैसे हो सकती है? जब आपने अपने एकेडमिक ईयर्स में सही से कोई टॉपिक पढ़ा है तो there are minimal chances कि कुछ गिने चुने ही तीन चार पॉइंट्स होंगे वहाँ पे जो आपको नहीं पता है, ठीक है। तो उससे क्या होगा, उससे आपके जो नोट्स है वो शॉर्ट बनेंगे एंड लेटर ऑन आप उनको रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो है कुछ general things related to the preparation. अब आप अभी किस टाइम पे हो कि जो NORCET 7 है वो 15 सितंबर को होने जा रहा है। तो during these 20 days what we are supposed to do, we have to familiar ourselves with the latest exam pattern. तो लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न क्या है, as all of you know कि 100 क्वेश्चन जो है, यहाँ पे हम सिर्फ प्री की बात करेंगे, ठीक है। और 100 क्वेश्चन के 5 सेक्शंस होते हैं और 5 सेक्शंस में 20 जो है क्वेश्चंस होते हैं, ठीक। और हर एक सेक्शन जो है उसमें 18 मिनट्स का टाइम होता है, 1 मार्क होता है टू ईच क्वेश्चन और 0.33 नेगेटिव होता है, ठीक। तो ये बात आपको जहन में रखनी है। Then अब NORCET में यूजुअली क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं, जो आपका जनरल का नर्सिंग सब्जेक्ट है वहाँ से आपके 80 क्वेश्चंस आएँगे और जो रीजनिंग एबिलिटी वगैरह है, मेंटल एबिलिटी, वहाँ से 20 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कोई स्टूडेंट ऐसा होगा कि वो कहेगा कि अगर इन केस, क्योंकि यूजुअली जब हम देखते हैं तो पिछले साल क्या हुआ, जिसको 35 पॉइंट्स भी ठीक थे वो भी अपीयर हुआ इन the mains exam. तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि जो एग्जाम की लेवल है वो किस हद तक होती है, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि कोई स्टूडेंट ऐसा है वो कहेगा कि मैं इन 80 क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर कर दूँगा और ये 20 छोड़ दूँगा। देखिए ये 20 जो होते हैं आपकी सिलेक्शन के चांसेस कितने बढ़ेंगे वो इन पे डिपेंड करता है, ठीक है। मोस्ट ऑफ द केसेस में अगर यहाँ से आपने 10 से 12 क्वेश्चन उठा लिए, that to correct, यहाँ से नेगेटिव नहीं करने हैं, वो हम आगे जाके देखेंगे कि कैसे यहाँ से नेगेटिव बचाएँगे, तो आपकी सिलेक्शन के जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं, ठीक। Then ये तो हुआ 80-20 का। Then knowing that marking scheme, अब मार्किंग स्कीम क्या होती है? मार्किंग स्कीम ऐसी होती है कि हर एक राइट ऑप्शन पे हमें एक मार्क्स मिलता है और जो इनकरेक्ट होता है वहां पे 0.33 हमारे कट जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए अगर नेशनल लेवल एग्जाम्स का देखेंगे तो वहाँ पे 0.33 नेगेटिव होते हैं और स्टेट लेवल में 0.25 ही होते हैं। एज सच तो लगता है कि अगर तीन क्वेश्चन जो है वो गलत हो गए, ठीक है, तो एक मार्क्स आपका जाएगा, लेकिन अगर तीन में से एज ऑफ इंस्टेंस तीनों ठीक हो गए तो तीन मार्क्स आएंगे। तो उस बेवकूफ़ी के चक्कर में हम क्या करते हैं, हम लगाते करते हैं गैसिंग, ठीक है, हम मार देते हैं तुक्का। देखिए अगर हम दो स्टूडेंट्स को लेंगे, एक तो है स्टूडेंट ए, दूसरा है स्टूडेंट बी, ठीक। तो ए स्टूडेंट जो है इसने एज ऑफ इंस्टेंस जो है इसके मान के चलेंगे हम 38 क्वेश्चंस इसके ठीक है 50 में से, ठीक है। जो बी वाला है इस बंदे के भी 38 क्वेश्चंस क्या है, ठीक है। जैसे मान लो कि norcet 6 में ऐसा हुआ था कि दो स्टूडेंट्स थे, एक के भी 38 ठीक थे, दूसरे के भी 38 ठीक थे। नाउ अब because of negatives क्या हुआ कि ये जो बी वाला बंदा है इसको ऑलमोस्ट क्या हुआ, इस बंदे को 4 मार्क्स कट गए और इस वाले को क्या हुआ, इसके नेगेटिव कम हो रहे थे, इसको 2 मार्क्स ही कट गए। तो इसका फाइनल कैसा रहा, 36, और इसका कहाँ पे पहुंचा, 34, ठीक है। ये बंदा गया मेंस में और ये वाला रहा घर पे। ऑलवेज रिमेंबर कि norcet में पॉजिटिव मार्क्स आपकी सिलेक्शन नहीं करेंगे। आपने नेगेटिव कितने बचा लिए वो ऐड होगा आपकी सिलेक्शन, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग को बचाना that is most important thing. Negative marking कैसे बचती है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। And plan for the strategy accordingly, और जो एग्जाम की स्ट्रेटजी है उसके अकॉर्डिंग हमें जाना है, ठीक है। अगर जो पेपर सेटर है वो स्मार्टली एक्ट करता है तो we have to be more smarter than him, ठीक। नाउ कैसे एक्ट करेंगे, ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जहां से हम ये क्लू लगा सकते हैं कि एक्ट कैसे करना है। First what we have to do, अभी 20 डेज बचे हैं, ठीक है, एंड 20 डेज जो होते हैं that is a big number, ठीक है। तो we have to prioritise the subjects. Medical surgical nursing को हमें क्या करना है, रिवाइज करना है, क्योंकि एमएसएन से मोस्ट ऑफ the question पूछे जाते हैं। फंडामेंटल ऑफ nursing को भी हमें रिवाइज करना है इसी पॉइंट ऑफ टाइम में, ठीक। Then community health nursing या मिडवाइफरी, पीडियाट्रिक्स और मेंटल हेल्थ, ठीक। अब यहाँ भी क्या होता है कि अगर मेडिकल सर्जिकल और फंडामेंटल से क्वेश्चन आएगा वो थोड़ा ट्विस्टेड होता है, ठीक है। बट जो रिमेनिंग सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कम्युनिटी है, गाइनी, पीडियाट्रिक्स, मेंटल हेल्थ, तो वहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन होता है।
स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन को जब हम रीड करते हैं तो रीड करने के बाद ही क्या होता है, हमें उसका आंसर पता चल जाता है अगर हमने ऑलमोस्ट एक दफ़ा उसको पढ़ा हो। बट यहाँ पे क्या होता है, इन दो सब्जेक्ट्स में ट्विस्टेड क्वेश्चन होता है, तो हमें थोड़ा मतलब इसके लिए नेसेसरी है, एक तो हमने पढ़ा भी है प्लस हमने अंडरस्टैंड भी किया है, ठीक है, तो ये यहाँ पे नेसेसरी है। तो इन ट्वेंटी डेज में आपको मेडिकल सर्जिकल और फंडामेंटल पे ध्यान देना है, ठीक है। अब सारा नहीं पढ़ना है, क्या क्या देखना है इसका वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक ना। स्पेशल अटेंशन जो हमें देना है वो जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स होते हैं या फ्रीक्वेंटली आस्क्ड एरियाज होते हैं, वहाँ पे हमें ज़्यादा ध्यान देना होता है। जैसे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक कौन सा है, अगर हम बात करेंगे चेस्ट ट्यूब ड्रेनेज, तो जब से NORCET वगैरह हुआ है मोस्ट ऑफ the times जो है सीटी ड्रेनेज का क्वेश्चन पूछा गया या कोलोस्टॉमी केयर का क्वेश्चन पूछा गया, सीपीआर के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, या ईसीजी के रिलेटेड, सीटीजी के रिलेटेड। तो ये जो कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ये जो कुछ ऐसे एरियाज है, ऐसे टॉपिक्स है जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड है, ठीक, तो इन पे हमें सही से ग्रिप होनी चाहिए। एडवांस्ड नर्सिंग जो है, ठीक है, एडवांस्ड नर्सिंग के रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं NORCET में। इमरजेंसी, इमरजेंसी एरिया में जैसे ट्रायाजिंग वगैरह हो गया, वहाँ पे किसी इंडिविजुअल को एमआई, स्ट्रोक वगैरह हुआ तो वो इमरजेंसी कंडीशंस है, ठीक है। ये प्रैक्टिकल बेस्ड जो NORCET का एग्जाम होता है ये प्रैक्टिकल बेस्ड होता है। क्योंकि प्रैक्टिकल बेस्ड ही क्यों होता है, क्योंकि अगर हम कोई स्टूडेंट है वो फर्स्ट ईयर का है, थोड़ा सा भी अगर उसको सिखा दिया तो वो वार्ड सही से मैनेज कर सकता है। बट इमरजेंसी को हैंडल करने के लिए you are suppose to have knowledge, you are suppose to have practical skills. That is why ये अगर NORCET की ही बात करेंगे या एवन की जो अदर नेशनल एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे ज़्यादा फोकस जाता है इमरजेंसी केयर को, ठीक। तो ओटी के रिलेटेड जो भी प्रोसीजर्स वगैरह है उनको वेटेज दी जाती है, आईसीयूज वगैरह। देखिए अब NORCET सिक्स में क्या हुआ था कि मोस्ट ऑफ the question जो पूछे गए थे that were from tubes, लेकिन जो ट्यूब्स है वो किसका पार्ट है, that is the part of OT ICU. तो ओटी आईसीयू को प्रेफरेंस दी जाती है, ठीक है। उससे पहले जो NORCET हुआ था तो तब जाके पॉइजनिंग वगैरह का पूछा गया, तो पॉइजनिंग किसमें आती है, that comes under emergency, ठीक। तो ये वैसे वैसे ही जो है ये ट्रेंड चलती है, ठीक। प्लस जो लीगल इश्यूज वगैरह है with respect to the medicalscience, उनसे क्वेश्चंस वगैरह पूछे जाते हैं। और फार्माकोलॉजी, फार्माकोलॉजी में एज सच आपको जो भी ड्रग्स होते हैं उनका अगर सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उनका क्लास वगैरह पूछते हैं, ठीक। और क्लास के साथ साथ जो मोस्ट इंपॉर्टेंटली पूछते हैं that is the interaction.
ड्रग की इंटरेक्शन जो है वो मोस्ट ऑफ द टाइम्स पूछते हैं, ठीक। और प्लस जो भी पेट ड्रग्स है और वी कैन से कि जो भी कॉमन ड्रग्स है जो हम डे टू डे बेसिस में यूज़ करते हैं, जिनकी प्रैक्टिकेबिलिटी ज़्यादा है, तो उनके रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। And current affairs that is related to health care, जो भी करंट ट्रेंड्स होंगे, करंट चेंजेस होंगे और करंट डेवलपमेंट्स होंगे with respect to the health care system, तो वो वहाँ पे पूछे जा सकते हैं या पूछे जाते हैं। अब ये कहाँ से मिलेंगे आपको? सिंपली आप सर्च कर लोगे गूगल में, ठीक है, करंट चेंजेस और करंट ट्रेंड्स इन और current affairs related to the health care in India, तो एटलीस्ट जो प्रीवियस सिक्स मंथ्स के करंट अफेयर्स है वो वहाँ पे, जैसे मान के चलेंगे current affairs related to health care पिछले छः मंथ्स में आपको दो क्वेश्चन आए, तो जो आपका नॉन नर्सिंग का पोर्शन है वहाँ से आपने दो क्वेश्चन जो है वो आपने गेन किए हैं। Now keep your notes concise and revise them regularly, specially in the last week. तो ये हमने पहले ही कहा है कि जो भी आपके नोट्स होंगे, जो भी आप नोट्स आपने बनाए होंगे या बना रहे हो, दैट शुड बी कंसाइज। अब कोई ऐसा बंदा है मेरी तरह जिसको नोट मेकिंग पसंद नहीं है, तो वो क्या करेगा कि जो भी बुक पढ़ रहा है एटलीस्ट वहाँ पे जो कंटेंट है उसको हाईलाइट करे, सो that के जब आप एंड के वीक में हो तो जो भी हाईलाइटेड पॉइंट्स है उनको आप सही से देख लोगे। देन यूज फ्लो चार्ट्स वगैरह। फ्लो चार्ट्स हम क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि इनसे जो है एक तो कम जो है कम इंफॉर्मेशन हमें अपने ब्रेन में रिटेन करनी है, प्लस जो पिक्टोरल मेमोरी होती है वो हमें रहती है। बिकॉज ऑफ दैट जो आपके भूलने के चांसेस है वो कम हो जाते हैं। डायग्राम से जो कोई फिनोमिनन वगैरह है वो हमें सही से पता चलता है, और न्यूमोनिक, ठीक है, तो जहाँ जहाँ हमें कोई न्यूमोनिक पता है वो हम शेयर करने की कोशिश करते हैं। और जैसे अगर आप देखोगे तो नर्सिंग में ऑलमोस्ट कुल मिला के बीस पच्चीस सब्जेक्ट्स है, ठीक है, तो इतनी इन्फॉर्मेशन जो है कोई भी बंदा याद नहीं रख सकता है, ठीक, या कोई भी ऐसी चीज़ जो हमें मेमोराइज करनी हो दो चार दिन के बाद हम वो भूल जाते हैं, बट न्यूमोनिक बनाना चाहिए। अगर आप न्यूमोनिक नहीं बनाओगे at least some sort of story बनानी चाहिए अपने ही मन के अंदर, ठीक है, वो कोई भी नॉनसेंस स्टोरी हो, बट जो वो चीज़ें हैं, जो वो पॉइंट है वो आपको याद रहेगा, ठीक है। कोई भी कहानी बना लोगे एज ए कहानी आप उस पॉइंट उस कंसेप्ट को याद रखोगे, सो that कि ये जो कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन है ये आपके दिमाग में परमानेंटली रिटेन रहेगी, ठीक है। Then attempt as many as mock tests as possible to get used to the exam timing and pressure. देखो अब जो भी हम एग्जाम दे रहे हैं, जैसे हम घर में पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे हमने कोई भी एमसीक्यू बुक उठा ली, एमसीक्यू बुक से हमने हंड्रेड क्वेश्चंस किए, सुबह नौ बजे स्टार्ट की प्रोसेस और एक बजे ख़त्म की। कितना टाइम दिया हमने इसको? दस, ग्यारह, बारह, तो ऑलमोस्ट तीन घंटे। लेकिन एग्जाम में हमें कितना होता है? ऑलमोस्ट जो है हंड्रेड मिनट्स ही होते हैं, ठीक है।
या तो टू आवर्स हो सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो है मॉक टेस्ट हमें देने हैं। वहाँ से हम क्या सीखेंगे, एक्यूरेसी हमारी कितनी है ये पता चलेगा हमें, टाइम मैनेजमेंट का पता चलेगा हमें, ठीक है। और जब हम ये मॉक टेस्ट देते हैं तो एक सीन क्रिएट होता है, जैसे हमें एग्ज़ाम चल रहा है तो जो एग्ज़ाम के टाइम पे जो आप पे स्ट्रेस डेवलप होता है, ठीक है, जिससे आपकी एफिशिएंसी रिड्यूस हो जाती है, वो स्ट्रेस थोड़ा रिलीव होता है जब हम मॉक टेस्ट देते हैं। Now it is not necessary कि आप जो है मॉक टेस्ट दे रहे हैं किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, ठीक है, ये नेसेसरी नहीं। अगर आपके पास बुक भी है, ठीक, तो बुक में क्या करना है, जैसे हमें हंड्रेड एम सी क्यूज़ है तो हंड्रेड एम सी क्यूज़ हमने स्टार्ट की, टाइम रखा फ़ोन में, तो ऑलमोस्ट यहाँ पे रखेंगे हम टू आवर्स का टाइम, तो दो आवर्स में हमें देखने हैं कि आउट ऑफ हंड्रेड एम हमने कितने किए, ठीक कितने हुए, गलत कितने हुए, नेगेटिव काट वाट के फिर हमारा एंड पे क्या परसेंटेज बचा, तो वहाँ पे जाके हम खुद को जो है वो एसेस कर सकते हैं। या ऐसा भी नहीं है, अगर बुक से भी ऐसा नहीं करेंगे तो most of the Telegram group जो है वो फ्री में टेस्ट देते हैं, ठीक है। तो टेलीग्राम की बुक्स पे मतलब अगर एज ऑफ इंस्टेंस कभी कोई पॉइंट ऐसा है जो आपको नहीं पता है, ठीक है, तो उसकी अवेयरनेस आपको वहाँ मिल जाती है। It is not like कि टेलीग्राम से आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, लेकिन जो आपको वो आर्ट होता है एक टेस्ट को टैकल करने का, एक टेस्ट को देने का, वो आर्ट आपका डेवलप हो जाता है मॉक टेस्ट से, ठीक है। तो मॉक टेस्ट इंपॉर्टेंट है, जहाँ तक थ्योरी इंपॉर्टेंट है वहाँ तक आपके प्रैक्टिस एमसीक्यूज और मॉक टेस्ट भी इंपॉर्टेंट है। Then analyse your mistakes and focus on the weak areas. अब आपने जैसे हंड्रेड एमसीक्यूज की, वहाँ पे आपको टेन क्वेश्चन जो है वो गलत हुए, that means कि ये जिस भी टॉपिक के रिलेटेड है ये टेन क्वेश्चन उस टॉपिक के पे आपको होल्ड नहीं है, उस टॉपिक के पे आपको ग्रिप नहीं है। तो वहाँ पे क्या करना है, इस टॉपिक को हमें फिर से पढ़ना है और फिर से समराइज करना है। और we can say कि अगर हमने ये टॉपिक पढ़ा भी है किसी बुक से, एक बुक से पढ़ा है या दो बुक से, बट जो इन्फॉर्मेशन वहाँ पे है that is not up to the mark. अब हमें क्या करना है, we have to look for the another source और we have to look for some guide, ठीक है, तो जो ये टॉपिक जो है वो क्लियर करके देगा। Now next thing क्या है, practice solving questions within a limited time to improve speed and accuracy, as I said, ठीक। अब आपको क्या करना है कि जो भी एमसीक्यूज वगैरह है घर में बैठ के प्रैक्टिस करने हैं, आइदर आप बुक पे प्रैक्टिस करोगे या कोई मॉक टेस्ट दोगे, फ्री का मॉक टेस्ट दोगे या पेड मॉक टेस्ट दोगे, that is your own choice. Otherwise things जो होते हैं that are सिमिलर, ठीक है। हर एक जो है एक ही सीन क्रिएट कर देता है। जो भी न्यूज़ होती है related to the health and medicine, जैसे कि कुछ प्रोटोकॉल्स वगैरह हो गए, ठीक है, कुछ गाइडलाइंस वगैरह हो गई, तो वहाँ से भी क्वेश्चन जो है वहाँ से निकल के आने के मैक्सिमम चांसेस होते हैं, तो उस पर हमें नज़र होनी चाहिए। Then we have to focus on जो भी न्यू गवर्नमेंट पॉलिसीज़ वगैरह है, जो भी अवार्ड्स वगैरह इन द रिसेंट टाइम्स मिले हैं with respect to the health care system, तो उनको मेमोराइज वगैरह करना है, ठीक है। और जो भी साइंटिफिक डिस्कवरीज है in the health care field, जैसे वैक्सीन वगैरह की डिस्कवरी या कोई एंटीबायोटिक वगैरह, तो वहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, तो उस पर भी हमें नज़र होनी चाहिए, ठीक है। तो ये तो हुए कुछ जनरल पॉइंट, जनरल चीज़ें जो हमें before the day of exam under consideration लेनी होती है। इसके बाद आता है that is the actual day of the exam. Actual day of exam पे हमें क्या करना है, अब हम यहाँ पे इन जनरल तो बात नहीं करेंगे, पर्टिकुलरली हम norcet की बात करेंगे। 15 सितंबर को आपको क्या करना है उस पर हम बात करेंगे। तो जो भी पेपर है हमारा 100 क्वेश्चन, उसका 5 सेक्शन है। हम मान के चलेंगे फर्स्ट सेक्शन जो होगा हमारे एग्जाम पेपर का, तो फर्स्ट सेक्शन में क्या करना है हमें, जैसे आपका आ गया क्वेश्चन नंबर 1, तो क्वेश्चन नंबर 1 अगर आपको लगा कि ये जो क्वेश्चन है इसकी जो लैंग्वेज है और क्वेश्चन की जो लेंथ है दैट इज़ शॉर्ट, तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, ठीक। एक तो लैंग्वेज इसकी जो लेंथ है इसकी वो शॉर्ट है, प्लस ये जो क्वेश्चन है, ये जो टॉपिक है वो आपने पढ़ा है, दैट मीन्स कि ये आपको जो 99% एक्यूरेसी के साथ आ रहा है, तो ये आपको अटेम्प्ट करना है। जब आप अटेम्प्ट करोगे तो साइड में आपको क्या चढ़ेगा, वहाँ पे जो है ब्लू मार्क चढ़ेगा इस पे, ठीक है, ऐसे साइड में ब्लू मार्क चढ़ेगा, ठीक। नाउ सेकंड थिंग इज कि इन केस ये जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपको आ नहीं रहा है तो स्किप करना है वहाँ पे। सेकंड थिंग इज कि अगर ये क्वेश्चन ऐसा है और हम मान के चले कि दूसरा क्वेश्चन है और क्वेश्चन जो है वो हमें आ ही नहीं रहा है, ना तो हमने ये क्वेश्चन कभी पढ़ा है, ना ही ये टॉपिक पढ़ा है और ना ही इस टाइप का क्वेश्चन देखा है, means we don't have any information related to the same, तो रिस्क 0% लेनी है, ये स्किप करना है। जब हम इसको स्किप करेंगे तो यहाँ पे क्या चढ़ेगा, यहाँ पे रेड मार्क चढ़ेगा। दैट मीन्स कि अब ऐसा करते हैं स्टूडेंट, वो इसको क्या करते हैं, मार्क फॉर रिव्यू रख देते हैं। जब हमें ये पता ही नहीं है, हमें ये करना ही नहीं है, तो मार्क फॉर रिव्यू क्यों रखेंगे? अगर हम इसको मार्क फॉर रिव्यू रखेंगे तो एज ऑफ इंस्टेंस हमें 18 मिनट्स होते हैं एक सेक्शन को, हमें मान के चले 5 मिनट्स बचेंगे, 5 मिनट्स बचेंगे। जब हम इसको रिव्यू के टाइम पे फिर से पढ़ेंगे तो हमारे 5 सेकंड ज़ाया हो जाएंगे, 10 सेकंड ज़ाया हो जाएंगे, and that matter a lot, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है कि ये क्वेश्चन हमें नहीं आता है, हमने नहीं पढ़ा है, इसका कंसेप्ट नहीं है, छोड़ दो, ठीक। देन आता है क्वेश्चन नंबर 3। अगर क्वेश्चन नंबर 3 आया हमारे पास और क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है।
लैंग्वेज is long, ठीक है। दो सिचुएशंस होते हैं यहाँ पे, या तो अभी फॉर टाइम बीइंग आप इसको क्या करोगे, स्किप करोगे, ठीक। और जो एंड पार्ट है क्वेश्चन का, जो एंड पार्ट है, यूजुअली एंड पार्ट में ही क्या आपको होता है, क्वेश्चन होता है। एज ऑफ इंस्टेंस जैसे देखा कि पेशेंट को ये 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 साइन सिम्टम्स है, एंड पे what will be the diagnosis. तो जो एंड पार्ट होगा इस लॉन्ग क्वेश्चन का, उसमें आपको क्वेश्चन छुपा है, तो उसको आंसर करना है। तो अगर स्किप नहीं करोगे, एज सच बेटर रहता है स्किप कर देना, ठीक है। अगर स्किप ना करोगे तो एंड पार्ट देखना है उसका। नाउ अब अगर आप स्किप करोगे, लेकिन स्किप ऐसे नहीं करना है जैसे आपने कौन सा क्वेश्चन किया है जो आपको अटेम्प्ट नहीं करना है, इसको स्किप करना है बट मार्क फॉर रिव्यू रखना है, means unattempted and marked for review. That means कि जब आप सेकंड राउंड करोगे रिगार्डिंग द सेम सेक्शन, तो आप इसको क्या करोगे, अटेम्प्ट करोगे। तो ये आएगा ऐसे वाले पोर्शन से, ठीक है। देखिए अब तो मतलब जो भी आपका वहाँ पे माउस होगा उसको यहाँ पे आप बैक क्लिक बैक क्लिक नहीं करोगे, ठीक है। सीधे कर्सर ले जाओगे, यहाँ इस क्वेश्चन पे कर्सर ले जाएँगे, इसको क्लिक करेंगे, यही वाला क्वेश्चन निकलेगा, ठीक है। नाउ अब आपका क्वेश्चन नंबर फोर आएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपने पढ़ा, सिंपल लैंग्वेज है, शॉर्ट क्वेश्चन है, बट डाउटफुल है, ठीक है, डाउटफुल है। कैसे डाउटफुल हो सकता है? आपने ये पढ़ा है, ये जो टॉपिक है यहाँ पे ये पढ़ा है, बट फुल अवेयरनेस नहीं है रिगार्डिंग द सेम। तो वहाँ पे आपको क्या करना है, वहाँ पे स्किप कर सकते हो। देखिए अब आपने क्वेश्चन तो रीड किया है, जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके माइंड में चली गई है, माइंड इस इन्फो को प्रोसेस करेगा तो आपको याद आएगा, you can go back and attempt that. Second thing, आप क्या कर सकते हो कि एलिमिनेशन मेथड का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Now eliminate कैसे करना है, अगर ऑप्शंस है तो ऑप्शंस जो है यूजुअली norcet के केस में क्या होता है, तीन ऑप्शंस कभी एलिमिनेट नहीं होते हैं, ठीक है। रेयर चांसेस है दो ऑप्शंस एलिमिनेट होंगे, ठीक है। हार्डली जो है एक ऑप्शन आपका एलिमिनेट होता है। नाउ अगर दो ऑप्शन एलिमिनेट हो रहे हैं तो बचते हैं दो, ठीक। देखिए जो दो आंसर बचेंगे वहाँ पे मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है, this is only probability based, ठीक है। मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होगी कि जो बी और सी है वो आपका आंसर होगा, but this is all risk based, ठीक है। अदरवाइज अगर आपको एज ऑफ इंस्टेंस आपने एक सेक्शन किया तो एक सेक्शन में आपको क्या बनता है, आपको ऑलमोस्ट दस से बारह क्वेश्चन जो है वो आ रहे हैं, ठीक है। टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन वो आपने सही से अंडरस्टैंड किए हैं और वहाँ पे आपको नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी लग रही है कि ये जो आंसर है इसका ये सही होगा, ठीक। Then वहाँ पे ऑलमोस्ट दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो क्या है, जो लॉन्ग टाइप है। लेटर ऑन जब हम इसको रिव्यू करेंगे तो वो लॉन्ग टाइप के दो भी हमारे क्लियर हो जाएंगे। तो ऑलमोस्ट हमारे 12 से 14 क्वेश्चंस इस सेक्शन के पूरे हो गए। देन बचते हैं सिक्स क्वेश्चंस हमारे। सिक्स क्वेश्चंस में मान के चलेंगे कि तीन क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसकी ना हमें लैंग्वेज समझ आ रही है, ना ही इसका कंसेप्ट है हमें, वो हमने रेड से डेजिग्नेट किए हैं, वो हमें छोड़ देने हैं। देन बचते हैं थ्री क्वेश्चंस। तो थ्री क्वेश्चंस में अब ये डाउटफुल है, तो तीन क्वेश्चंस में अगर डाउट एग्जिस्ट हो रहा है तो एक क्वेश्चन को लेकर हम रिस्क लेंगे। एक ही क्वेश्चन को रिस्क क्यों लेनी है? क्योंकि जो हम कंसिडर कर रहे हैं यहाँ पे 10 से 12 क्वेश्चन राइट, ठीक है, मे बी 3 से 4 इसमें क्या हो, रॉन्ग हो, इतना होकर भी 3 से 4 इसमें रॉन्ग हो सकते हैं, ठीक। अगर हम क्या करेंगे, एक तो ये 3 से 4 रॉन्ग हुए हमारे, ठीक है, मान के चलेंगे 4 क्वेश्चन यहाँ से रॉन्ग है, यहाँ से ये 3 अटेम्प्ट के मैक्सिमम चांसेस है तीनों गलत होंगे, मिनिमम चांसेस है 1% प्रोबेबिलिटी है कि 3 सही होंगे या 2 सही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे 3 गलत हो गए, 4 3 हो गए 7, तो कट गए। एक तो ये 7 आपके गलत है, ठीक है, प्लस आपके कितने कट गए इन 7 से, ऑलमोस्ट 2.5 मीनस 9.5 आपके एक सेक्शन में गए, 10 गए एक सेक्शन में, 5 सेक्शन में 50 चले गए, ठीक है। तो इस चीज़ का यहाँ पे ख्याल रखना है। इवन दो जो 50 वाला होता है वो सिलेक्टेड होता है, ठीक। नाउ तो ये तो हुआ कि अप्रोच कैसे करना है, कि कैसे जो है सेक्शन को ब्रेक करना है इन डिफरेंट थिंग्स, ठीक है। हमारी क्या है इस चीज़ की, ये इंपॉर्टेंट याद रखना है। पहला चीज़, पहला पॉइंट कि शॉर्ट लैंग्वेज है और हमने रीड किया है, कंसेप्ट है प्रॉपर, इसका अटेम्प्ट करना है, ठीक। लॉन्ग लैंग्वेज है क्वेश्चन की, तो एंड पार्ट देखना है, एंड पार्ट देख के अटेम्प्ट करना है। इससे बेटर है स्किप करना और मार्क फॉर रिव्यू रखना, ठीक। देन ऐसा क्वेश्चन जिसका टॉपिक वगैरह नहीं पढ़ा हो तो वहाँ पे क्या करना है, सीधे स्किप करना है, एज ए रेड वो डेजिग्नेट हो जाएगा। और फिर बचते हैं डाउटफुल, जो डाउटफुल होगा उसका 33% हमें करना है। एज ऑफ इंस्टेंस 3 डाउटफुल है तो एक को रिस्क लेंगे, ठीक है। तो ये बनती है आपकी सिंपल स्ट्रेटजी। अब बचता है हमारा नॉन नर्सिंग का। नॉन नर्सिंग के रिलेटेड हम क्या करेंगे, देखिए नॉन नर्सिंग जो होती है यूजुअली उसमें 4 चीज़ें इंक्लूडेड होती है। एक मैथ्स, दूसरा current affairs, third thing reasoning, और फोर्थ थिंग क्या होती है, that is English. ठीक है, तो इंग्लिश में एज सच एंटोनियम साइनोनियम होते हैं। अब जिसने बीएससी वगैरह किया है, जो डिग्री होल्डर है, एज सच सिंपल जो एंटोनियम साइनोनियम है उनके रिलेटेड उसको अवेयरनेस होती है। ठीक, या आप गूगल सर्च कर सकते हो, या फिर टेंथ ट्वेल्थ का जो ग्रामर है वो ले सकते हो, वहाँ से जो इंपॉर्टेंट है एंटोनियम साइनोनियम्स है वो वहाँ से देख सकते हो। एज सच बेटर रहता है गूगल सर्च करना, तो वहाँ पे आप सर्च करोगे common antonyms that are use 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 to ask in the exams, ठीक है, या कॉमन साइनोनियम्स वगैरह, तो वो वहाँ से हो गया वहाँ का। तो मान के चलेंगे या आर्टिकल्स वगैरह पे क्वेश्चन पूछते हैं तो मान के चलेंगे वहाँ से तीन क्वेश्चन जो है वो आपको ठीक हो गए इंग्लिश के। ठीक, then reasoning आती है, रीजनिंग में क्या पूछते हैं, नंबर सीरीज पूछते हैं, लेटर सीरीज पूछते हैं, डायरेक्शन वगैरह या जो ब्लड रिलेशंस होते हैं, तो वहाँ से भी ऑलमोस्ट जिसने सुपरफिशियली देखा होगा तीन क्वेश्चन वो वहाँ से अटेम्प्ट कर लेगा। Then maths बचता है हमारा और बचते हैं करंट अफेयर्स। अगर करंट अफेयर्स पिछले सिक्स मंथ्स के लिए हमने सुपरफिशियली बस देख लिए, मेमोराइज नहीं करने हैं, खाली देखने हैं, तो कुछ अगर आपको आपने देखा है तो कुछ थोड़ी सी वो विजुअल मेमोरी रहती है हमें, तो वहाँ से भी मान के चलेंगे तीन क्वेश्चन हमारे ठीक हुए। और मैथ्स में क्या पूछते हैं, यही परसेंटेज एटसेट्रा या सिंप्लीफिकेशन का पूछ लेंगे, वो टेंथ तक हमने किया होता है, तो उसमें भी तीन क्वेश्चन। अगर आपने नॉन नर्सिंग में से ट्वेंटी में से ये ट्वेल्व क्वेश्चन अचीव किए, ठीक है, तो आपका गेम सेट हो गया। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे भी हम तुक्का मार देते हैं। ठीक, जब हमने तुक्का मारा ऐसा तो बारह क्वेश्चन हमारे ठीक हुए थे, ऑल्दो कि मतलब किसी ने अच्छे से पढ़ा होगा उसको ट्वेल्व प्लस हो गए। It is not like कि अगर आपके बारह के बारह ही होने चाहिए, मान लो आठ ही हो गए तो बस आठ ही ठीक है, रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेनी है। क्योंकि हम क्या करते हैं, अगर नॉन नर्सिंग के ट्वेंटी क्वेश्चन है ऐसे तो ये वाला पोर्शन लास्ट में होता है, फिर यहाँ पे हम तुक्काबाजी शुरू करते हैं, बारह क्वेश्चन ठीक हो गए, आठ गलत हो गए, उससे दो तीन कट गए, तो हमारा काम तमाम हो गया। तो यहाँ पे ज़्यादा ध्यान देना है। ठीक, then revise करने हैं आपको key points before the exam, but avoid cramming new information. ये भी एक गलती है जो हम घर में करते हैं। जैसे लास्ट के सेवन डेज हो गए या लास्ट के थ्री डेज हो गए, तो हम क्या करते हैं, जैसे अगर हमारे पांच टॉपिक्स पेंडिंग है तो इन दिनों यही पांच टॉपिक्स पढ़ेंगे। देखिए जब आप ये पांच टॉपिक्स इन दिनों पढ़ते हो तो जो भी इनका डेटा वगैरह होता है वो आपको याद नहीं रहता है। ठीक, सेकंड थिंग क्या होती है कि जो आपने ऑलरेडी मतलब अंडरस्टैंड किया होता है, जिसको रिवाइज करने की ज़रूरत थी, वो रिवाइज ही नहीं होता है। तो रिजल्ट क्या पड़ता है कि मतलब हमारा जो इम्पोर्टेंट डेटा था, जो हमने कलेक्ट किया था, जो हमने समराइज किया था, जो हमें रिव्यू करना था, वो रह गया है हमारा। तो ये चीज़ अवॉइड करनी है। लास्ट के तीन दिन जब रहेंगे या ऑलमोस्ट पाँच दिन रहेंगे, जितना तब तक वहाँ जितना भी पढ़ा है उतना ही पढ़ना है, फिर फर्दर जो है एडिशन नहीं करना है, ठीक। देन एग्जाम सेंटर जो है वहाँ टाइम पे पहुँचना है, क्योंकि अगर गाड़ी मिस हो गई वगैरह तो वो जो स्ट्रेस है वो फिर अपने ऊपर ही आता है। तो जो भी इंस्ट्रक्शंस वगैरह है रिलेटेड टू द एग्जामिनेशन वो आपको पढ़ने हैं, आराम से रहना है, ठीक है। आपने देखो एग्जाम सेंटर जब पहुँचते हैं तो डिपेंड करता है कि एग्जाम के एक दिन पहले तक आपने कितना पढ़ा है। अब आप एग्जाम सेंटर में पहुँच गए हो, वेदर आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है ये वहीं पे डिसाइड होगा, ठीक है। सिलेक्शन होगी या नहीं होगी वो टाइम डिसाइड करेगा, ठीक है। सिलेक्शन होगी तो जॉब मिलेगी, नहीं होगी तो लेसन मिलेगा, ठीक है, सीखने का मौका मिलेगा। हारता कभी नहीं है इंसान, तो रिलैक्स रहना है, ठीक है। टाइम जो है उसको वाइजली मैनेज करना है, एज आई सेड कि कैसे होता है टाइम मैनेजमेंट। और एग्जाम को जब अप्रोच करते हैं then you are suppose to approach with the confidence. जब आपको एग्जामिनर वहाँ पे क्वेश्चंस देता है तो या तो आपको पहले ही चार पांच क्वेश्चन टफ देगा तो डिमोटिवेट हो गए आप, ठीक है, या फिर पहले ही चार पांच क्वेश्चन ईजी देगा तो और एक्साइटेड हो गए, ठीक है। दोनों हो गए तो अगर ओवर कॉन्फिडेंट हो गए तो तब भी गेम तमाम हो जाता है, या आप डिप्रेस हो गए तब भी मसला पैदा होता है। तो you are suppose to approach the exam with confidence, calm and composed रहना है, एंड रेस्ट जो है वो टाइम डिसाइड करेगा। Hope you have enjoyed this thing.